अगर मैं देने की बात करूँ, तो इस दुनिया में सबसे ज़ादा देने वाला कौन है? क्योंकि हमें किसी से एक्जाम्बल तो लेना पड़ेगा, ये सकुद्रत तो है, लेकिन हमें आसपास का एक्जाम्बल चाहिए तो अगर मैं कहूँ, तो इस दुनिया में सबसे ज़ादा देने वाला है, वो है आपके पारेंट्स उन्होंने जतना दिया है, जिन्दगी बर बड़े होने के बाद कितनी भी दौलत कमालो, वो नहीं दे सकते आप उन्हें, जो उन्होंने आपको दिया है रात रात भर जागे, और आपको सुलाने के लिए उन्होंने अपने रातों की नीन खराब की, ये कोई नहीं दे सकता, पैसे इसे तोल नहीं सकते, उसका मोल नहीं चुका सकते मा ने आपको 9 मैंने अपने गर्ब में रखा और उन्होंने जो तकलीफ सहन की है उस तकलीफ का आप कोई मोल नहीं लगा सकते अरे वो तो आपसे उसी वक्त से प्यार करने लगे थे कि जब आपको उन्हों देखा भी नहीं था येस प्यार अंधा होता है क्योंकि उनको आपको बिना देखे ही वो आपसे प्यार करने लगे थे तो गिविंग की अगर हम बात करें तो पिता दिन भर बाहर महनत कर रहा है पसीने में मेहनत करने के बाद आपकी पढ़ाई के लिए, आपके आगे बढ़ने के लिए पैसे कमारा है और ये सिर्फ कर सकता है पिता या माँ तो उससे जादा देने वाला कोई नहीं तो हम इतना तो कर सकते हैं कि वो उन्होंने जितना दिया हम तो नहीं दे सकते लेकिन हाँ, कुछ चीज़ें हम दे सकते हैं क्या? एक स्माइल, रेस्पेक्ट, प्यार उनको हग करके एवरी डे कह सकते हैं ममी, I love you, पापा, I love you, you are the best बस उनके लिए काफी है वो आप पर इतनी मैनत इसलिए नहीं कर रहेगी भी अब दिरुबाय अंबा नहीं बन जाओ, और कल चलके वो नोट चापे, बलकि वो इसलिए कर रहे हैं कि बस आपकी स्माइल देख ले आपका बविश्य अच्छा हो, थोड़ी से रेस्पेक्ट और थोड़ा सा प्याद, सहारा आपसे मल जाए, बस इतनी आशा होती है तो उतना तो हम दे सकते हैं हो सके, तो रोज सुबे अपने माबाप के पैर चुईए, आप देखेगा आप जो भी काम के लिए जा रहे है, सफलता मिलेगी, बिजनस नहीं चल रहा है, बिजनस चलेगा बिकॉस, उद्रत ने आपको उनके माध्यम से भेजा है, सरकेट है, वायर है जैसे ही वायर, अगर वायर को बीच में से काट तू, तो क्या उपर वाला जो आपको देना चाहते है आप तक पहुंचेगा, नहीं पहुंचेगा तो जिस व्यक्ति कि अपने माबाप से नहीं पढ़ती, जो माबाप के रेस्पेक्ट नहीं करता, गालियां देता है या उनकी बारे में भुलकिल बुरा बोलता है उनके मूपर जवाब देता है उसने डिरेक्टली अपना वायर काट दिया है उपर से वो माबाप अगर खुछ नहीं आपको अशिरवाद नहीं दे रहे है आप उनके पैर नहीं छुरे तो वो चीज आप तक नहीं पहुंच रही है तो क्या करेंगी वो सर्किट को क्रियेट करेंगे आपने माबाप के फिर से पैर छुना शुरू करेंगे और पैर जब आप शुते हैं न तो आपको energy मिलता है उनका experience मिलता है कैसे हमारे शरीर में तीन open energy centers होते हैं एक होता है माथे में हातों में और पैरों के तलवों में ये तीन centers है तो आप देखिए कि आशिरवाद लेने का जो process है scientific process है क्योंकि आप सामने वाले के क्या छुते हैं पैर जहाँ पर open नाड़ी है energy center है open नाड़ी है पैर छुते हैं किस से हातों से open नाड़ी टच हो रही है और वो आशिरवाद कहां से देते हैं हातों से और कहां रखते हैं सर याने यह एक्चिली एनर्जी सर्केट क्रियेट हो रहा है वो आशिर्वाद आपको मिल रहा है तो आज से अगर कुछ देना चाहते है तो अपने माबाब को रेस्पेक्ट प्यार पैर चुना शुरू करें उनसे प्यार करना शुरू करें कहें उनको I love you